दोस्तों, एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था, battery assemble कैसे करना है साइकिल में, प्लीज़ वीडियो दीजिए। तो दोस्तों, आज हम आपको दिखाते हैं कि battery को Hero lectro kinza electric cycle में कैसे assemble करना है। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोग ये battery को देखिए, battery कैसे फिट है और इसमें ये सारा सिस्टम दे रखा है battery का। तो दोस्तों, आज हम इसको पूरी तरीके से फिट करके दिखाएंगे अपनी साइकिल में। बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो बनाने में। दोस्तों, आपका एक सेकंड लगता है एक लाइक और एक सब्सक्राइब करने में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आप लोग देख सकते हैं कनेक्टर हम इसमें सारे वायर्स वगैरह सब दे रखा है। तो दोस्तों, अब हम इसको जो है इंस्टॉल करेंगे। आप देख सकते हैं हमारा फ्यूज उड़ गया था, पिछली वीडियो में जो हमने दिखाया था वो ये फ्यूज उड़ गया था और फ्यूज को भी हम दिखाएंगे इंस्टॉल करके अंत में, वो सारा ऑन करके हम दिखाएंगे। तो आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहिए। ये यहाँ पे पॉइंट होता है जिसमें ये पेच कस दिया जाता है आप बाहर से, और ये होता है चार्जिंग वाला, जो कि इसी में फॉल्ट हुआ था, वो चेक कर रहे थे इसमें सोलर पैनल के लिए। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें वो चार्जिंग वाले को इसमें फ़िट कर लेना है। ये हम दिखाते हैं कैसे करना है। इसको अंदर से किया जाता है, चार्जिंग वाला पॉट जो होता है, चार्जिंग पॉइंट, इसमें अंदर से ये लगा करके और बाहर से इसमें पेच को कस दिया जाएगा। वह भी हम कस के दिखा रहे हैं। ये देखिए, ये अंदर डाला आपने, और इसमें बहुत मेहनत लगती है क्योंकि दोस्तों इसमें बहुत ही छोटे-छोटे सामान होते हैं, तो टाइम तो लगता ही है। आप लोग देख सकते हैं ये अंदर से हमने सपोर्ट दिया इसको, और ये बाहर से इसको जो है इसको बोल्ट से लगा दिया। और इसका जो है ये कैप होता है, कैप भी सबसे पहले लगाएंगे, उसके बाद इसको हम कस देंगे। आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तभी पूरी जानकारी मिल पाएगी। अभी इसमें battery भी डाल के दिखाएंगे। और हम पिछले वीडियो में बता चुके हैं कि फॉल्ट कैसे हुआ, क्या-क्या दिक्कतें आई थी इस साइकिल में, और मैं पैडल मार के ही लाया था और ये इसका जो है काम करना बंद कर दिया था जो है battery वाला सिस्टम। तो दोस्तों आप लोग देखिए, ये हम यहाँ पर लगा रहे हैं इसको। तब तक आप लोग लाइक ज़रूर करें हमारी वीडियो को। ये देखिए लगा दिया हमने, अच्छे से इसको लगा देंगे। उसके बाद हम इसको दिखाएंगे काम कर रहा है कि नहीं, ये सबसे लास्ट में दिखाएंगे। तो अब हम इसमें जो है ये सा-, साफ़ सफाई कर लेंगे, क्योंकि ये भी ज़रूरी है कि धूल मिट्टी लगी होती है तो इसकी भी साफ़ सफाई करनी बहुत ज़रूरी है। अंदर अगर धूल वगैरह बैठ जाए तो उससे भी दिक्कतें आ सकती हैं। कई बार ऐसा होता है कि इसमें कनेक्शन भी कट जाता है, तो धूल मिट्टी की साफ़ सफाई ये सब ज़रूरी है कि पानी भी मत जाने दीजिए यहाँ पर। और दोस्तों आप लोगों को हम दिखाते हैं, ये है battery उठाया हमने, और ये सभी तार को जो है एक साइड में नीचे से करके और यहाँ पे देखिए हमने हटा दिया ये नीचे वाले तार को और बाकी वायर को जो है फिट किया हमने इसमें अच्छे से। आप लोग टेप लगा सकते हैं इसमें, जैसे हमने लगा रखा है टेप, इसकी बैटरी और वायर को कि हिले डुले नहीं, आराम से इसमें चला जाए, कोई दिक्कत ना हो, कोई समस्या ना हो। तो आप लोग देखिए सभी एक साथ तार जो है बैटरी के साथ डाल करके लगा करके और इसमें हम डाल देंगे अंदर से अच्छे से इसमें। इसी बस यही कलाकारी है आप लोगों को देखनी है। तो देख सकते हैं आप लोग ये जा रहा है धीरे धीरे भीतर, ये देखिए बैटरी इसमें चला गया। और आप लोग के कोई कमेंट हो, कोई सवाल हो तो आप लोग बेझिझक पूछ सकते हैं। ये देखिए ये गया बैटरी, यहाँ पे हमने डाल दिया इसमें। अब इसके बाद जो है बहुत मेहनत लगती है इसमें जो है तार को बाहर निकालने में, जो आगे से इसमें तार को बाहर निकाला जाता है उसमें बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है। ये देखिए कहीं अटक रहा है एक तार, तो ये थोड़ा सा देखना होता है कि तार कट ना जाए, कहीं कोई दिक्कत ना आ जाए। तो ये धीरे धीरे जा रहा है इसमें, धीरे धीरे देखिए आप लोग। तो अब इसमें जो है हम बैटरी को आराम से इंस्टॉल कर रहे हैं। ये देखिए ये चला गया अंदर। अब इसके बाद जो है, इसके बाद हम आगे से इसके तार को निकालेंगे। आप लोगों को दिखाते हैं कैसे निकालना है तार। तो उसके लिए पेचकस वगैरह इन सब की ज़रूरत पड़ती है हमें। तो ये तार को पहले तो उंगली से भी आ सकता है, लेकिन अगर दिक्कत करे तो आप लोग बैटरी को ऊपर करिए थोड़ा सा, उसके बाद एक उंगली अंदर डालिए, उसके बाद ये बाहर आ जाएगा आराम से। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं वीडियो में ही निकल गया है बाहर पूरी तरीके से। और इधर भी हमने निकाल दिया। इसमें जो है तीन वायर निकलते हैं, एक जो है थ्रॉटल का और एक जो है इसके कनेक्टर का जो कि डिस्प्ले में लगता है, और तीसरा जो है इसमें जो है एक लाइट का होता है सिस्टम। तो आप लोग देख सकते हैं कि इधर भी होता है ये रेड वाला, ये लाइट के लिए दे रखा होता है कि हम इसमें अलग से लाइट लगा सकें। बहुत लोग पूछते हैं कि इसमें कैसे करें। बाकी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये बहुत सारे यहाँ पर वायर्स होते हैं। और अब इसके बाद जो है सबसे पहले आप लोग बैटरी के पेच को यहाँ पहले वाले को लगाएंगे, क्योंकि उसी हिसाब से आप लोग फिट आराम से कर सकते हैं इसमें। ये आपने लगा दिया तो उसके लिए आपको इसमें अंदर पेचकस डालना होगा और ऊपर उठा देना होगा। बैटरी को ऊपर उठाएंगे तो उसके बाद ही इसमें लग पाएगा। उसके बाद एक पेचकस लेकर के आप लोग इसको कस देंगे यहाँ से। इस पेच को कस दिया गया। उसके बाद ऊपर वाला जो है पेच वो भी लगा देंगे। ये तो लग गया, आप लोग देख सकते हैं आराम से। अब ये ऊपर वाला भी हम लगाएंगे, आप लोगों को दिखाते हैं। इसमें हमने इसको भी फिट कर देंगे, जो कि काफ़ी मेहनत का काम है दोस्तों। आप लोगों को लग रहा होगा ये बहुत ही इजी है, लेकिन जो इसमें फ़िट करता है उसी को बड़ी दिक्कत होती है, उसी को पता होता है कितनी मेहनत लगती है, काफ़ी समय लग जाता है। और देखिए यहाँ पर लगा दिया गया है। उसके बाद जो है हम आगे दिखाएंगे आप लोगों को कि कनेक्शन कैसे देना है इसको। जो है आप लोग गलत कनेक्शन न दे दे कहीं, नहीं तो फॉल्ट वगैरह भी हो सकता है। तो इसमें जो है आप लोग को दिखाते हैं हम।
इसमें जो ये देखिए यहाँ पर है, आ, ये आप लोग देखिए ये क्या है, ये जो है वो फ्यूज है। हाँ ये देखिए फ्यूज आ गया आपका, जो कि यही प्रॉब्लम हो गया था, ये फ्यूज उड़ गया था। तो इसमें हमने जो है अंदर तार लगाया, ये एक पतला सा तार लिया और इसमें अंदर लगा दिया, उससे ये कनेक्ट हो गया। और उसके बाद लगाकर देखेंगे कि एक साइकिल हमारा काम करेगा कि नहीं करेगा। तो ये हमने जो है इसको लगा दिया है। तो देखिए आप लोग, ये इसमें हमने फिट कर दिया। इसको अच्छे से फिट करेंगे कि दिक्कत ना हो। यही हमारा उड़ गया था फ्यूज, जिससे हमारा पूरा सिस्टम बच गया, साइकिल का बैटरी वगैरह सब। अगर फ्यूज नहीं होता तो सब उड़ गया होता उस दिन, जो कि पुरानी वीडियो में मैंने दिखा रखा है आप लोगों को। तो अब हम दिखाते हैं इसमें जो है कनेक्शन कैसे देना है। तो आप लोग सबसे पहले जो है आगे से इसमें देख लेंगे कि इसमें एरो का निशान बना होता है, तो वो कनेक्शन दे देंगे। ये कनेक्शन दे दिया आपने तो उसमें जो है लाइट आ जाएगा। ये कनेक्शन दे दिया गया, क्योंकि इसमें भी देखना पड़ता है, इसमें बहुत पतला पिन होता है, वो टूट ना जाए कहीं, ये भी ध्यान में रखना होता है। तो इसलिए हम जो है टॉर्च लेंगे, टॉर्च की मदद से जो है यहाँ पर इसको फिट करेंगे देख करके, नहीं तो इसमें अगर पिन टूट गया तो फिर बड़ी दिक्कत आ जाएगी, फिर तो पूरा सिस्टम ही हमें ख़राब हो जाएगा हमारा। तो देखिए दोस्तों, इसको जो है बहुत ही आराम से इसमें हमने फिट किया है, जो कि ये ऑन करेंगे। ऑन अभी होगा या नहीं होगा वो तो बात की बात है, फ़िलहाल कनेक्शन दिया जाएगा, उसके बाद ही हम देखते हैं क्या होगा क्या नहीं होगा। अभी ऑन हो गया, ये ये ऑन हो गया कनेक्शन देने के बाद। वाह भाई वाह, जो हमारी साइकिल ख़राब हो गई थी वो देखिए अब बिल्कुल फिट हो गई है, ऑन हो गई है। अब इसके बाद बाकी कनेक्शन देंगे हम। इसमें सबसे पहले लगाते हैं ये आप देखिए बैटरी वाला नहीं, ये सेंसर लगाया जाएगा। ये सेंसर का वायर होता है जो कि पैडल असिस्ट मोड पे काम करता है। तो हम जो है इस सेंसर वाले वायर को लगा देंगे। आप लोग देख सकते हैं ये लगा दिया गया। इसमें भी तीर का निशान बना होता है, इसमें जो पिन होते हैं वो भी बहुत बारीक होते हैं, तो इसके तीर के निशान को देखते हुए ये लगा दिया। तो सेंसर में आप लोग देखिए लाइट आ गई वहाँ पर। वहाँ पर एक लाल रंग की लाइट लगी होती है, वो आप लोगों को देख रही होगी अगर ध्यान से देखे तो, वो जल गई है। उसके बाद ये होता है मोटर का कनेक्शन, ये मोटा वाला तार होता है, इसमें जो है ये मोटर का कनेक्शन दिया जाएगा। मैं अकेले वीडियो भी बना रहा हूँ और आप लोगों को साइकिल भी कनेक्ट करके दिखा रहा हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं। तो आप लोग लाइक ज़रूर कीजिए। ये देखिए ये हमने लगा दिया है। और अगर किसी को ज़रूरत हो तो आप लोग शेयर भी कर सकते हैं हमारी वीडियो। किसी के पास अगर ऐसी साइकिल हो, उसकी साइकिल में प्रॉब्लम आ रही हो, तो ये हमने थ्रोटल घुमाया, ये देखिए पहिया घूमने लगा। तो ये देखिए कितना तेज़ी से घूमने लगा पहिया। इसके बाद बड़ी मेहनत लगती है भाई।
और ये हमने पहिए को रोका। उसके बाद हम दिखाते हैं इसमें इसके ऊपर कैप को कैसे लगाना है, ये भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो ये हमने कैप को जो है सारे वायर को अंदर किया, जितने वायर्स वगैरह हैं उसको अंदर करके इस कैप को ऊपर से हम लगा देंगे। ये लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो अंदर इसमें पानी, धूल, मिट्टी ये सब जाने का डर होता है, जिससे आपकी बैटरी ख़राब हो सकती है, तार ख़राब हो सकते हैं, फॉल्ट हो सकता है आपकी साइकिल में, जो कि साइकिल ख़राब भी हो जाती है बैटरी वाली। तो इसलिए इसको लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। कंपनी ने ये वाला सिस्टम अच्छा दे रखा है कि इसमें आपके लिए कैप वगैरह ये सब इंटीरियर कर रखा है, अंदर ही कर रखा है बैटरी का सिस्टम सारा, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा मुझे। ये बैटरी अंदर है, बाहर से कोई दिक्कत नहीं। और इसमें जो है एक फ्यूज वाला जो सिस्टम लगा मुझे, बाकी अन्य साइकिलों का तो पता नहीं, अन्य साइकिलों की दुकानों पे जाके वीडियो बनाएंगे तो पता लगेगा, लेकिन ये फ्यूज वाला सिस्टम जो है ये मुझे सबसे अच्छा लगा कि सबसे बढ़िया। ये देखिए यहाँ पर कनेक्शन ऑन हो गया है। अभी हम इसमें जो है थ्रॉटल देकर भी आप लोगों को दिखाएंगे कि ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो दोस्तों देखिए ये हमने थ्रॉटल घुमाया और ये पहिया घूमने लगा। तो थैंक यू दोस्तों, नमस्कार, मिलते हैं हम अगली वीडियो में। Thank you.